नमस्कार, vindhyatimes में आप सभी का स्वागत है। उज्जैन के शमशान घाट पर जलती हुई चिताओं के बीच केवल दीपोत्सव के दौरान ही सन्नाटा खत्म होता है। रात में यहाँ चारों तरफ घोर अंधेरा छाया रहता है, लेकिन दीपावली पर्व के दौरान देश भर के अघोरी और तांत्रिक यहाँ पहुंचते हैं। पटाखों और फुलझड़ी से अंधेरे को मिट मिटाकर शमशान के सन्नाटे को खत्म कर दिया जाता है। हालांकि दीपोत्सव पर्व को लेकर उनकी अलग धारणा, दावा और मान्यताएं हैं। धार्मिक नगरी उज्जैन को सिद्ध नगरी भी कहा गया है। यहाँ पर सात्विक और तामसिक दोनों ही पूजा सिद्ध मानी जाती है। इस वजह से देश भर के तांत्रिक यहाँ पर तंत्र क्रिया कर, करने के लिए आते हैं। दीपावली उत्सव के बीच भी उज्जैन के चक्री तीर्थ शमशान घाट पर अलग ही नज़ारा देखने को मिलता है। यहाँ पर अघोरी और तांत्रिक भी धूमधाम के साथ दीपावली मनाते हैं। आमतौर पर अंधेरे में रहने वाले तांत्रिक दीपावली के उत्सव को रोशनी और दीपक के बीच पटाखों के साथ मनाते हैं। वहां के एक तांत्रिक बाबा ने बताया कि मृत लोगों के मोक्ष की कामना के लिए सभी त्योहार मनाते हैं। दीपावली उत्सव मनाने के लिए यहाँ पर कई तांत्रिक और अघोरी का जमघट लग जाता है। शमशान घाट पर चारों तरफ दीपक लगाने का सिलसिला भी शुरू होता है। जब दीपक घाट पर सज जाते हैं तो फिर पटाखे और फुलझड़ी के साथ शमशान का सन्नाटा खत्म हो जाता है। वहीं एक दूसरे तांत्रिक ने बताया कि गृहस्थ जीवन में तांत्रिक क्रिया नहीं हो सकती। लक्ष्मी प्राप्ति या कर्ज से मुक्ति के लिए तांत्रिक क्रियाओं को काफी महत्वपूर्ण माना जाता है, लेकिन स्वार्थ की पूर्ति के लिए तांत्रिक क्रिया कम ही सफल होती है। उन्होंने यह भी बताया कि गृहस्थ जीवन में तांत्रिक क्रिया की जाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। वहीं आपको बता दें, पाँच सालों से बाबा बमबम नाथ के साथ दीपावली का पर्व मना रहे लोगों ने बताया कि दीपावली पर्व पर ही शमशान घाट का सन्नाटा खत्म होता है। बाकी दिनों में यहाँ रात्रि में कोई नहीं आता जाता। यहाँ रात में बारह बजे से तांत्रिक क्रियाएं भी चलती रहती हैं।